जैसरी उम्बनासा की दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ पहले की तरब भातर ही होंगे आप तो दोस्तों आज हम फिर हाजिर एक नई प्रॉपटी के साथ और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ जो की अलका गोलेज के नियरबाई रहने वाला है मैं आपके अपनी नीशे आपकी होस्ट एक बाई फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ आप भी के अपने यूटुब चैनल SB Homes में तो आज चाहिए दोस्तों इसी के साथ देख लेते हैं घर का एलीवेशन लुक और ये रहेगा बहुत ही प्यारासा खुबसूरत सा ऐलीवेशन लुक दोस्तों प्यारासा दिया गया है काफी अच्छा टायल वर्क करके दिया गया है डर आपको मिल चाते है Arkansas पार है इस पीशियस मिल रहे हैं यहाँ पर इजली आप अपनी गाड़ी पार कर पाएंगे अपना टू विलर भी पार कर पाएंगे साइड वोल पर भी देख पा रहे हैं अच्छी हाइट तक आपको टाइल वर्क मिल जाता है यानिकि डंपले से रिटेट पाबलम नहीं आएगी डबल एंट्री के साथ में हाउस आपको दिया गया है यहां से आप डारिक जाप पाएंगे अपने फास्ट बैडरूम की तरफ और यहां से जाप पाएंगे अपने लीविंग इर्या की तरफ स्टेर्स का प्रोविजन दोस्तो आपको बाहर से मिल जाता है आजाये चलते हैं यहां से यह रहेगा आपका फास्ट बैडरूम अगर आप प्ष्पयर्म मिल जाता है यहां पर self मिल जाता है 손बूड़ा सा पेंडिंग है फिनिशिंग चल रही है दोस्तों तो जैसा आप सोच रहे हैं कि जैसा दिख रहा है ऐसा है मिलेगा क्या नहीं ऐसा बिलकुल नहीं मिलेगा आपको वाल पेपर भी लगवा कर दिया जाएगा तो एंड इसी के साथ में यहाँ पर वाड डॉप मिल जाती है आपको जैस यहाँ पर आशाता है आपका लिविंग स्पेस देख पा रहे हैं दोस्तों यहाँ से आपकी कैंट्री रहने वाली है जैसा कि अब भी हमने स्टार्टिंग में बात करी थी विंडो के साथ मिल जाती है तो वेंटिलेशन तो रहे गाई यहाँ पर भी वाल पेपर लगना एक बार देख लीजे 15,60 के साइज के 700 गज में आपका यह घर बनाया गया है यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ पर आजाता है आपका वोस बेसिन एरिया फ्रीज के लिए भी काफी अच्छा एक सापरेट एरिया आपको मिल जाता है और यह रहेगा आपका मॉडिलर कीशन देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छी स्पेस के साथ मिल जाता है और यहाँ पर भी वोडन वर्क करके दिया शैगा कॉपलाइट्स के साथ यह है आपका सैकेंड वैडरूम दोस्तों देख पा रहे है इसका स्पेस भी ठीक ठाक मिल रहा है आपको यहाँ पर भी सैल्फ आप आपको मिल जाता है इजीली यहाँ पर अपना सोफा लगा पाएंगे रूम्स में आप बैड लगा पाएंगे और यह हो जाता है आपका ग्राउंड फ्लोर चलते हैं फर्स फ्लोर की तरफ और देखते हैं आपका थर्ड बैडरूम इन आपके ट्यारिस आ जाएगे तो दोस्तों अभी हमाई चुके हैं आपके थर्ड बैडरूम के तरफ यहाँ पर आपको एक और कॉमेन फॉस्ट रूम मिल जाता है इस पेस थोड़ा ठीक है दोस्तों इसमें ज्यादा बड़ा अपन कहा नहीं सकते और यह रहेगा आपका थर्ड बैडरूम इसमें भी सैल आपको मिल जाते हैं वार्ड रोप आपको दी गई है और इसी के साथ अटैस्ट पैलकोनी रहने वाली हैं जैसा के आप देख पा रहे हैं विंडो के साथ और अग सेपरे टूर के साथ मात्र 38 लाग में आपको यह घर मिल जाता है दोस्तों अधिक जानकरी के लिए दिये ग